बॉलिवुड की मशूर अधाकारा श्रीदेवी का शनिवार देर राथ दिल का दोरा पढ़ने के वज़े से निधन हो गया, वो 54 साल की थी शनिवार आधी राथ के बाद फिल्म इंडस्ट्री को जब इस दोखत खबर का पता चला तो शोक की लहर दोड़ गई भारते फिल्म जगत श्रीदेवी के निधन पर शोक वेक्ट कर रहा है श्रीदेवी के निधन की खबर से कमल हसन गहरे सदमे में है कमल और श्रीदेवी ने सदमा में साथ काम किया था इस फिल्म के बाद ही श्रीदेवी को बॉलिवुड में पहचान मिली थी फिल्म सद्मा को उनके को स्टार रहे कमल हसन ने ट्वीट पर लिखा सद्मा की लोरी अब मुझे डरा रही है श्री देवी के साथ सद्मा फिल्म में काम कर चुके जाने माने एक्टर कमल हसन ने ट्वीट में लिखा मैंने श्री देवी की एक किशोरी से एक खुबसूरत महला तक की जिन्दगी को देखा वो स्टार बनने के योग्य थी उनके साथ बिताए कई खुशी के पल मेरे दिमाग को कौंध रहे हैं जिसमें उनके साथ आखरी मुलाकात भी शामिल है सद्मा में लोरी अब मुझे डरा रही है हम उन्हें याद करेंगे बता दें कि कमल श्री देवी के साथ सद्मा आखरी संगराम समेथ कई तमिल फिल्मों में काम किया था असल में बतोर लीडिंग लीडी उनकी पहली फिल्म कमल हसन के साथ ही थी जिसका नाम था मुदूर मुदुचू जो 1976 में रिलीज हुई थी सदमा दोनों के लिए करियर की बेस्ट फिल्म मानी जाती है अब वो हमारे बीच में नहीं है भगवान उनकी आत्मा को शांती दे